अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग आर्टिकल नंबर 2.8 ए characteristics of scalar product पढ़ेंगे। आप लोगों ने scalar product के बारे में पढ़ा। scalar product क्या होता है कि जब हम दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई करें और आंसर हमारे पास स्केलर क्वांटिटी आए तो वो उसे हम लोग scalar product कहते हैं। scalar product के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिनमें से पहला है commutative law. According to commutative law A dot B equal to B dot A, यानी कि हम लोग ए डॉट बी जो लेंगे वो equal to B dot A होगा। ये हम लोगों ने प्रूव भी किया है कि A dot B equal to B dot A होता है। ये आपके पास प्रूव्ड है, प्रीवियस लेक्चर में ये मैंने प्रूव कर दिया। एसोसिएटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ क्या कहता है कि हमारे पास दो वेक्टर हैं, एक वेक्टर ए है, एक वेक्टर बी है, ठीक है। हम लोग वेक्टर ए को किसी भी स्केलर क्वांटिटी के साथ, किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं। ए को हम लोग एम के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं और बी को एन के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो अब जब हम लेंगे ए डॉट बी लेना है, हमें आपको पता है कि हमारे पास scalar product किस तरह शो होता है, ए डॉट बी से लेना है। ए के साथ एम मल्टीप्लाई हो रहा है और बी के साथ एन मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये किसके इक्वल होगा, ए के साथ एम मल्टीप्लाई हो रहा है डॉट बी के साथ एन मल्टीप्लाई हो रहा है, किसके इक्वल होगा, ये इक्वल होगा M N A dot B, या ये इसके इक्वल भी हो सकता है A dot M N of B, या हम लोग इसके इक्वल भी कर सकते हैं और N A dot M B. ये इसका एसोसिएटिव लॉ है कि ये जो मल्टीप्लाई हो रही है क्वांटिटीज ये इफेक्ट नहीं करेगी, जो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा उस पर इफेक्ट नहीं करेगी, भले एम जो है एक हमने नंबर लिया हुआ है वो ए से मल्टीप्लाई हो या बी से मल्टीप्लाई हो। देखें M N A dot B का भी एक ही जैसा रिजल्ट होगा, A dot M N B का भी एक ही रिजल्ट होगा, N A dot M B का भी एक ही रिजल्ट होगा। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या है कि हमारे पास वेक्टर्स हैं चार, एक ए है, ये मल्टीप्लाई हो रहा है vector B plus C plus D जो कि ऐड हो रहे हैं, ठीक है। वेक्टर बी है, वेक्टर सी है, वेक्टर डी है, ये आपस में ऐड हो रहे हैं, प्लस हो रहे हैं, और एक वेक्टर ए है जो कि इनके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है। तो इसका आंसर किसके इक्वल आएगा, इसका आंसर ए डॉट बी, ये इससे मल्टीप्लाई होगा पहले, plus A dot C plus A dot D के इक्वल होगा। ये आपके पास डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होता है। Collinear vector, collinear vector मतलब कि जो वेक्टर हमें गिवन है मल्टीप्लाई हो रहे हैं वो दोनों लीनियर हो, ठीक है, लीनियर स्ट्रेट लाइन हो, वेक्टर ए वेक्टर बी। तो ये किसके इक्वल होंगे, ए डॉट बी। हमारे पास ये दो वेक्टर हैं, इनका हम लोग ले रहे हैं scalar product. ये किसके इक्वल हो सकते हैं, positive negative of A B. अब ये positive negative of A B क्यों लिया है और साथ में कॉस थीटा क्यों नहीं लिया, इसके दो केसेस हैं आपके पास। केस वन, केस वन में हम लोग एंगल की, इनमें हम लोग एंगल की बात करते हैं, ठीक है। केस वन में हम लेंगे एंगल, यानी कि थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री लेंगे। हमारे पास लाइन सीधी है ना, कोई एंगल नहीं बन रहा, इसे हम लोग जीरो डिग्री कह देते हैं, ठीक है। दोनों के दरमियान में जो हमारे पास वेक्टर्स हैं वो दोनों सेम इन लेंथ हैं, ये देखें, या लेंथ इनके मैग्नीट्यूड चेंज भी है लेकिन इनकी डायरेक्शन सेम है। तो जब हम इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे, ये देखें इनमें क्या एंगल बनाया है, कोई एंगल नहीं है इनके दरमियान में, जीरो एंगल है। तो हम लोग लगाएंगे हमारे पास A dot B equal to A B cos theta के इक्वल होता है। थीटा की वैल्यू गिवन है zero, A B cos of zero degree, ठीक है। देखें ए डॉट बी साथ में लिखते रहेंगे, cos zero degree equal to one होता है हमारे पास, ठीक है। ये देखें ए बी वन, तो ये हमारे पास किसके इक्वल होगा, A dot B equal to A B, और इसके साथ नेगेटिव साइन नहीं है तो ऑफ कोर्स इसके साथ पॉजिटिव ही होगा हमारे। तो ये किसके इक्वल हो गया, पहला हमने कर लिया A dot B equal to positive A B. अब सेकंड केस करते हैं। सेकंड केस में हमारे पास एंगल जो होगा वो होगा थीटा इक्वल टू 180 डिग्री। हमारे पास जो दो वेक्टर ऐड होने हैं, ये देखें, ये, ये मल्टीप्लाई होने हैं, सॉरी, ठीक है, मल्टीप्लाई होने हैं, इनकी डायरेक्शन चेंज है, ये मल्टीप्लाई हुए, इनके दरमियान में बना है 180 डिग्री, ठीक है, और cos 180 degree equal to minus one होता है। इसमें लगाएंगे A dot B equal to A B cos of 180 degree, ये इक्वल टू माइनस वन होता है, ए बी माइनस वन। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, A dot B equal to minus A B. तो हमने जो कहा था कि कोलिनियर वेक्टर में कि A dot B equal to positive minus A B, या वो पॉजिटिव भी हो सकता है या वो नेगेटिव भी हो सकता है। ये हमने प्रूफ कर दिया कि ये पॉजिटिव भी हो सकता है और ये नेगेटिव भी हो सकता है। परपेंडिकुलर और ऑर्थोगोनल वेक्टर, आपको पता है परपेंडिकुलर का मतलब आया तो परपेंडिकुलर का मतलब ये है कि दोनों के दरमियान में 90 का एंगल होगा। ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, इनके दरमियान में 90 का एंगल है और cos 90 degree equal to zero होता है।
A dot B equal to A B cos theta. Theta हमारे पास है परपेंडिकुलर है तो 90 degree, A dot B A B cos of 90 degree equal to 0, तो A B into 0 equal to 0। तो परपेंडिकुलर और ऑर्थोगोनल वेक्टर्स जो होते हैं जब वो मल्टीप्लाई होते हैं तो अगर उनके दरमियान में 90 का मतलब परपेंडिकुलर है तो 90 का एंगल है तो वो cos 90 इक्वल टू 0 होता है हमारे पास। तो ये इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे।